नमस्कार दोस्तों, मैं hitesh gupta स्वागत करता हूं आपका आपके अपने चैनल Marketing Fundas पे। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि फेसबुक इंस्टाग्राम पर अगर आप एड्स चलाते हो और आप चाहते हो उसके थ्रू आपकी ऐप के ऊपर जब आप ऐप प्रमोशन करते हो, ऐप के ऊपर जब ट्रैफिक जाए या वो कोई एक्शन ले तो आप उसको ट्रैक कर सको। जैसे कि हमने आपको इससे पहले वाले वीडियोस में बताया आप फेसबुक पिक्सल अपनी वेबसाइट में कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, कैसे इवेंट ट्रैकिंग कर सकते हो, वैसे ही ऐप इवेंट ट्रैकिंग या ऐप के ऊपर जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है उसको कैसे ट्रैक करके आप अपनी परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर सकते हो, चीज़ों को बेहतर कर सकते हो। Because अगर आप मॉनिटरिंग करोगे चीज़ों को आपको पता लगेगा तो आप उसमें और बेहतर कर सकते हो और एडवांस लेवल पे आप काम कर सकते हो। तो दोस्तों ऐप प्रमोशन के लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। अगर आप फेसबुक इंस्टाग्राम प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हो अपनी ऐप के प्रमोशन के लिए तो ऐप ट्रैकिंग इवेंट के बारे में जानना, उसको प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमने इस वीडियो में बताया है। दोस्तों अंत तक वीडियो देखिएगा और इसमें आपको थोड़े टेक्निकल सपोर्ट की भी ज़रूरत पड़ेगी तो वो भी आप अपनी टेक्निकल टीम से लीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं।
तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको ऐप इवेंट सेटअप या अपने ऐप के अगर आप प्रमोशन कर रहे हो तो उसको कैसे ट्रैक कर सकते हो वो हम आपको सेटअप करना बताएंगे। जैसे फेसबुक पिक्सल कोड सेटअप होता है, इवेंट ट्रैकिंग सेटअप होता है, वैसे ही ऐप इवेंट सेटअप होता है। तो वो कैसे करना है इसमें थोड़ा दोस्तों आपको अपनी टेक्निकल टीम की भी हेल्प लेनी पड़ेगी। तो दोस्तों आपको हम समझाते हैं कैसे। जैसे दोस्तों आप अपने किसी बिजनेस मैनेजर अकाउंट में जाइए और अपने एड अकाउंट में जाइए। तो जब आप एड अकाउंट में जाओगे, पहले मैं आपको दिखाता हूँ ये सेटअप जब हो जाता है तो कहाँ शो होता है। जब भी आप एड बनाते हो तो यहाँ पर एंड में यहाँ पर देखिए फेसबुक पिक्सल का है, यहाँ पर ऐप इवेंट का है, ऑफलाइन इवेंट का है, ठीक है, और इवेंट ट्रैकिंग का है। ये सारे के सारे ट्यूटोरियल्स हमारे इस सीरीज के अंदर हैं और ये सीखना आपके लिए मस्ट है। अगर आपको ट्रैकिंग करनी है, चीज़ें ऑप्टिमाइज करनी है, जानना है आपके ऑडियंस का बिहेवियर और कहाँ से सोर्सेज आ रहे हैं और चीज़ों को समझ के फ्यूचर में आपको एडवांस लेवल पे काम करना है, तो सारे ट्रैकिंग कोड्स आप स्टैब्लिश कीजिए। और अगर आपका ऐप प्रमोशन कर रहे हो तो ऐप इवेंट वाला ज़रूर करना अपनी ऐप में। तो दोस्तों जब आप करोगे, तो अगर आपकी ऐप है और उसको आप सेटअप करते हो तो यहाँ पर ये ऑन हो जाएगा, एनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो अब ऐप इवेंट सेटअप करने के लिए यहाँ पर आप ऊपर जब टैब पे क्लिक करेंगे एड मैनेजर में, यहाँ पर आप जाइए इवेंट मैनेजर के सेक्शन में।
जब आप इवेंट मैनेजर के सेक्शन में जाओगे दोस्तों तो यहीं पर ही जो इससे पहले हमने दो वीडियोस बनाए हैं आपको दिए हैं, जो कि फेसबुक इंस्टॉल का है या फिर आपका वो जो वीडियो हमने दिया है इवेंट सेटअप ट्रैकिंग का है, तो ऐसे ही वो सब यहाँ से होता है। और वैसे ही ये देखिए ऐप इवेंट का भी यहीं से ही होता है। तो ऐप इवेंट करने के लिए अगर आपकी ऐप है, प्रमोशन करना है फेसबुक इंस्टाग्राम के ऊपर और आप उसको ट्रैक करना चाहते हो तो गेट स्टार्टेड पे क्लिक कीजिए। गेट स्टार्टेड पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ तीन ऑप्शन ये देता है, जैसे कि आप देख सकते हो use your codeless event setup tool या install your app event code manually. या तो आप इनके मतलब जो ऑटोमेटेड सिस्टम है कोडलेस इवेंट सेटअप इसको यूज कर लो या इसको कर लो। तो इसके अंदर दोस्तों अगर आप पहला वाला ऑप्शन यूज करते हो, ठीक है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों ये देखिए आपको स्टेप्स देता है, पूरे के पूरे ऑप्शंस देता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अगर आपका iOS है तो इस वाले इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है और अगर आपका एंड्रॉयड है तो इस वाले इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आपको क्लिक करना है, हम एंड्रॉयड का भी ले लेते हैं तो आपको दिखाते हैं कैसे। तो दोस्तों ये जो सेक्शन है यहाँ पर अगर आपका एंड्रॉयड ऐप है और आपको सारा कुछ सेटअप करना है तो आपके पास फेसबुक डेवलपर अकाउंट होना चाहिए और आपका फेसबुक एड अकाउंट होना चाहिए। तो ये दोनों आपके पास होने चाहिए अगर आपको स्टार्ट करना है सेटअप। और यहाँ पर सारा का सारा configure your app, Facebook app, ये सारा कुछ A to Z instructions के संग दिया है, एक एक स्टेप दिया। और दोस्तों यहाँ पर पूरा कोडिंग का भी दिया है, कैसे कोड्स वगैरह सब चीज़ इंप्लीमेंट करनी है। तो दोस्तों होता क्या है जनरली अगर हमारी ऐप है तो हम उतने टेक्निकल नहीं होते, तो जो डेवलपर्स जिन्होंने आपकी ऐप को डेवलप करा है आपको उनकी हेल्प लेनी होगी और एक एक स्टेप के थ्रू आपको उनके संग हेल्प लेके फिर प्रॉपर हर चीज़ सेटअप करके इंस्टॉल करके ऐप इवेंट का कोड और आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है प्रोसीजर। ये देख रहे हैं आप, अगर आपका एंड्रॉयड का है तो उसके लिए करना है और अगर आपका iOS का भी है तो फिर iOS वाला भी अलग से है। तो उसके अंदर क्या है दोस्तों, अगर iOS का है तो उस इंस्ट्रक्शंस पे जाएंगे आप और इंस्ट्रक्शंस के जाने के बाद सेम वही खोलेगा आपका यहाँ पर इसने ऊपर, बट iOS के अंदर ये तीन चीज़ों की ज़रूरत है, जैसे कि आप देख सकते हो वहाँ पर दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट थी। और उसके बाद ये एंड्रॉयड के लिए आपको सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस देगा। देखिए एक एक स्टेप प्रॉपर बताएगा और ये सारी कोडिंग, ये सारी चीज़ें जो हमारे डेवलपर्स हैं, जो टेक्निकल लोग हैं, वो इन चीज़ों को समझ के ईजिली अप्लाई कर सकते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और अगर ये सही से आप अप्लाई कर लोगे, कोड सही से वर्क करेगा, तो उसके बाद आपके ऐप पे फेसबुक इंस्टाग्राम के थ्रू जो भी लोग जाएंगे उनकी प्रॉपर ट्रैकिंग हो पाएगी विजिटर्स की, प्लस वो क्या एक्शन लेते हैं आपकी ऐप के ऊपर, ठीक है, वो सब चीज़ें आप ट्रैक कर पाओगे। और दोस्तों एक स्टेप है इसी में हम दोस्तों बैक करते हैं और मान लीजिए अगर आपको मैन्युअली कोड इंस्टॉल करना है तो आप अगर सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज करना होगा, आपका ई कॉमर्स है, एजुकेशन है, कौन सा है। तो जो कैटेगरी आप चूज करोगे, मान लीजिए आपका ई कॉमर्स है, आपने क्लिक करा ई कॉमर्स के ऊपर, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन से already by default event tracking के इन्हें दे दिए कि अगर आपका जब ये ट्रैकिंग कोड लग जाएगा तो उसमें कौन कौन सी इवेंट आप ट्रैक करना चाहते हो, कि कोई पेमेंट इन्फो पे जा रहा है, कोई ऐड टू कार्ट कर रहा है, विश लिस्ट कर रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें दोस्तों सब इंपॉर्टेंट होती हैं। परचेज अगर कोई कर रहा है, आप कोई ऐप पे आ रहा है तो कोई ऐड टू कार्ट से वापस चला गया, या कोई रजिस्टर करके वापस हो गया, या किसी ने क्या सर्च करा, या किसी ने परचेज कर लिया, किसी ने सब्सक्राइब करा, तो इस तरीके की अलग अलग एक्टिविटी लोग आके वेबसाइट पे करते हैं। तो हर एक एक्टिविटी इवेंट अगर आपको ट्रैक करना है तो यहाँ से आप चूज कर सकते हो आपको कौन कौन से करने हैं। मान लो आपकी वेबसाइट में ऐड टू कार्ट है ही नहीं, मान लो आपकी ई कॉमर्स साइट नहीं है, तो आपको ये ऑप्शन की जरूरत नहीं है, तो आप हटा भी सकते हो। और अगर और ऑप्शंस भी आपको चाहिए तो सी मोर पे क्लिक करो, यहाँ पर और ऑप्शंस आ गए। अगर आपको लगता है कि इनमें से कोई ऐसी एक्टिविटी है, इवेंट है जो आपकी वेबसाइट में, मान लो डोनेट का कोई ऑप्शन है, तो कोई डोनेट के बटन पे क्लिक करता है और आपको चाहिए कि कितनों ने डोनेट के बटन पे क्लिक करा, तो यहाँ पर आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। कोई आप चाहते हो कि कॉन्टैक्ट पे जाता है तो कितने जाते हैं, तो वो आप कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर है कौन कौन से इवेंट्स आपको ट्रैक कराने हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद आप जब कंटिन्यू करोगे, कंटिन्यू के बाद email instruction to yourself या ईमेल टू your developer, तो ये वही इंस्ट्रक्शंस हैं। जब अगर हम लाइक ऐसे करते हैं कि हाँ हमें इंस्ट्रक्शंस आ जाएं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर हम अपनी मेल आईडी डालेंगे। मैंने अपनी मेल आईडी डाला और उस मेल आईडी पे मैं करता हूँ कि इंस्ट्रक्शंस आ जाएं, या आप अपने डेवलपर्स को मेल करना चाहते हो इंस्ट्रक्शंस या कोड वगैरह, तो आप उधर अपने डेवलपर की मेल आईडी दूसरा ऑप्शन चूज कर सकते थे, मेल टू डेवलपर, और उसकी मेल आईडी आप डाल सकते थे। ठीक है, तो यहाँ पर हमने करा, एक बार ही देखते हैं कि यहाँ पर वो हमारे पास आया कि नहीं आया इंस्ट्रक्शंस। ये आ गया है दोस्तों, ये देखिए ये इंस्ट्रक्शन आ गया। अब यही इंस्ट्रक्शन क्या है आपको, ठीक है, अपने डेवलपर को के संग शेयर करना है। और वही वाली बात है जो मैंने आपको पहले बताया था, जो जो ये बता रहे हैं, अब जैसे आपका डेवलपर या आप इसको ओपन करोगे तो ये फिर से आपको लेकर जाएगा उन सारे के सारे इंस्ट्रक्शंस पे जो मैंने आपको बताई थी। प्रोसेस वही है, कोड प्रॉपर तरीके से लगाना है, मगर आपके जो iOS या एंड्रॉयड डेवलपर है उनकी मदद से लगाना है। तो एक बार ये 10, 15, 20 मिनट का प्रोसेस होता है दोस्तों। आप टेक्निकल हेल्प लेके इसको इंस्टॉल कीजिए। अगर दोनों ऐप हैं तो दोनों में करना पड़ेगा, एक कोई ऐप है तो उसका इंस्ट्रक्शन फॉलो कीजिए। और ऐप जो इवेंट है उनको ट्रैक कीजिए, अपने विजिटर्स क्या एक्टिविटीज़ कर रहे हैं आपके ऐप के ऊपर उसको ट्रैक कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। Thank you.
तो दोस्तों आज हमने जाना ऐप इवेंट ट्रैकिंग के बारे में, उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आप अपनी टेक्निकल टीम की मदद से इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करके अपनी एडवांस ट्रैकिंग कीजिए और अपने बिजनेस को ग्रो कीजिए। दोस्तों हमारे चैनल पे हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, हम लेटेस्ट कंटेंट प्रैक्टिकल लेवल पे, थ्योरेटिकल लेवल पे, टिप्स ट्रिक्स हर चीज़ आप लोगों के लिए लेकर आएँ ताकि आप लोग उसकी हेल्प से सीखें और अपने जॉब या करियर में आप अपना ग्रो करें। तो दोस्तों हमारे चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। Thank you for watching Marketing Fundas.